नमस्कार, मैं सौरभ द्विवेदी और यह है The Lallantop डॉट कॉम का न्यूज रूम। आप सोच रहे थे पंडित भीमसेन जोशी को राग भैरवी, किसकी सदा किसकी सुबह दिलचस्प होगी। जहां तक मैं जानता हूं NARENDRA MODI दिन की शुरुआत करते हैं योगा के साथ, ध्यान लगाते हैं, अध्यात्म की बातें करते हैं, आध्यात्मिक कविताएं भी लिखते हैं जिसका अंग्रेजी में अनुवाद होता है। मायावती जब 2014 का लोकसभा चुनाव बुरी तरह हारी, पहली मर्तबा उन्नीस सौ नवासी के बाद बीएसपी जीरो पर पहुंच गई, तब मायावती ने दो दिन कमरा बंद करके इंट्रोस्पेक्शन किया। ऐसा मैं पता चला नेहा दीक्षित की रपट से। कैरावन के लिए शानदार रपट खोज के पढ़िएगा। और AKHILESH YADAV वो फैमिली के साथ सुबह सवेरे वक्त बिताते हैं। फिर से लौटते हैं पंडित भीमसेन जोशी, भारत रत्न, किराना घराना, पुणे में रह के रियाज करने वाले और अब दिवंगत हो चुके शानदार कलाकार। इस भजन में आगे एक पंक्ति आती है, छोड़ दुनिया के मजे सब बैठ कर एकांत में। किसको दुनिया के मजे, किसको सत्ता के मजे छोड़ने होंगे? क्या AKHILESH YADAV को एक नई टोपी पहननी होगी? टोपी नेता प्रतिपक्ष की, यह अहम है क्योंकि मायावती जब जब यूपी में चुनाव हारती हैं, नेता प्रतिपक्ष नहीं बनती हैं, राज्यसभा से सांसद बनके दिल्ली आ जाती हैं। AKHILESH YADAV को पहली बार नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी संभालनी होगी। वो विधान परिषद के सदस्य हैं। अगर वो दिल्ली आएंगे तो ये कहा जाएगा कि बबुआ भी बुआ के फुटस्टेप्स पे चल गया। दूसरा बड़ा सवाल, अगर बीजेपी जैसा कि ज्यादातर पोल कह रहे हैं सत्ता में आती है उत्तर प्रदेश की, तो सवाल कौन बनेगा मुख्यमंत्री? केशव प्रसाद मौर्य, जो लगातार टीवी को इस तरह से इंटरव्यू दे रहे हैं जैसे अमित शाह और NARENDRA MODI ने लगभग उनके नाम पर मुहर लगा दी है, या फिर योगी आदित्यनाथ, जिनके फैंस सोशल मीडिया पे सबसे ज्यादा एग्रेसिव होकर कैंपेन कर रहे हैं, या फिर तीसरा और सरप्राइजिंग नाम हो सकता है लखनऊ के मेयर और बीजेपी के गुजरात प्रभारी दिनेश शर्मा का। पार्टी के आंतरिक सर्वे में एक ऑप्शन उनका भी था। चौथा नाम हो सकता है राजनाथ सिंह का। राजनाथ सिंह के सपोर्टर यूपी में चीख चीख कर कहते हैं, कैमरे के सामने नहीं लेकिन पीछे, जीते तो सीएम हारे तो पीएम। उनकी गणित बहुत साफ है। अगर 2017 में उत्तर प्रदेश में भाजपा अपने दम पर बहुमत लाती है तो राजनाथ सिंह जैसा कद्दावर नेता बीजेपी को और कौन मिलेगा। मगर एक दिक्कत है कि राजनाथ सिंह को बीजेपी ने बहुत मनाने की कोशिश की कि 2017 के चुनाव में वो सीएम फेस हो जाएं। राजनाथ ने आनाकानी की, ऐसा लुटियंस इनसाइडर का कहना है। दूसरी बड़ी दिक्कत यह है कि राजनाथ सिंह को सीएम बनाने पर NARENDRA MODI अपने लिए एक संभावित खतरा पैदा कर लेंगे पार्टी के भीतर, क्योंकि उत्तर प्रदेश का सीएम, 80 सांसदों का सीएम एक ताकतवर विकल्प हो सकता है पार्टी के भीतर। एक और नाम है जिसकी बार-बार चर्चा हो रही है बीजेपी के लोगों के बीच, और वो नाम है गाजीपुर के सांसद और राज्य मंत्री मनोज सिन्हा का। कई लोग ये कहते हैं कि बीजेपी की जो सोशल इंजीनियरिंग है, जो वो कल्याण सिंह के जाने के बाद गंवा बैठे थे और जिसे अब वो वापस पाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए ये लाजमी है कि यूपी में कोई ओबीसी लीडर ही उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बने भाजपा की तरफ से। लेकिन इसका काउंटर पॉइंट ये है कि मोदी खुद ओबीसी हैं और उन्हें किसी यूपी के ओबीसी लीडर के करिश्मे की जरूरत नहीं है। इसका एक और काउंटर पॉइंट है कि यदि करिश्मे की जरूरत नहीं थी तो केशव प्रसाद मौर्य को प्रदेश अध्यक्ष क्यों बनाया गया, स्वामी प्रसाद मौर्य को क्यों लाया गया, अपना दल के साथ गठबंधन क्यों किया गया, और दलितों के बीच यदि वो इतने ही आश्वस्त थे गैर जाटव वोटों के बीच अपनी पैठ के लिए, तो राजभर पार्टी, राजभर की पार्टी जो है भाजपा, उसके साथ गठबंधन क्यों किया गया। इससे पहले कि हम अपने इस चुनावी विश्लेषण को आगे बढ़ाएं, मैं मिलवा देता हूं आपको टीम लल्लनटॉप से, और यह भी बता देता हूं कि क्यों आपको यूपी के चुनाव नतीजे सिर्फ और सिर्फ लल्लनटॉप पे देखने चाहिए। इसलिए क्योंकि लल्लनटॉप की टीम ने, टीम हीरा और मोती ने सबसे ज्यादा दूरी कवर की है, 11,300 किलोमीटर, 70 से ज्यादा जिले, पौने दो सौ से ज्यादा विधानसभाएं जमीन पे गए हैं, सिर्फ नेताओं के पीछे बाइट के लिए नहीं भागे हैं। कुलदीप, इन्होंने लगातार बुलंदशहर से, नोएडा से निकल के बुलंदशहर का सफर शुरू किया और ये आखिरी विधानसभा सोनभद्र जिले की विधानसभा दुद्धी तक गए, जो इस बार एसटी के लिए रिजर्व है और जिससे विजय सिंह गोंड चुनाव लड़ रहे हैं। विजय सिंह गोंड 7 बार के विधायक 2002 में चुनाव नहीं लड़ पाए क्योंकि गोंड जाति को एसटी में शामिल कर दिया गया था और दुद्धी की सीट एससी के लिए रिजर्व थी। इस बार जब एसटी के लिए वापस रिजर्व हुई तो मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। जिन रुचि वीरा, क्या नाम था उनका, रूबी प्रसाद, जिन रूबी प्रसाद को खुद विजय सिंह गोंड सपोर्ट कर रहे थे पिछले चुनाव तक, वो लोग सुप्रीम कोर्ट में गए। और विजय सिंह गोंड इस बार बसपा से चुनाव लड़ रहे हैं। इससे पहले वो जनता दल, कांग्रेस और सपा से चुनाव लड़ चुके हैं और पड़ोस की ओबरा सीट से उनका बेटा चुनाव लड़ रहा है।
और उनका बेटा पड़ोस की ओबरा सीट से भाजपा से लड़ रहा है।
अच्छा, बेटा भाजपा से लड़ रहा है, क्योंकि आपने मुझे ध्यान है रपट में था कि बसपा था शायद।
भाजपा से लड़ रहा है हाँ। नहीं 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 वो भाजपा ये लिखा था बेटे को टिकट डलवा इससे पहले ये भाजपा में ही थे चुनाव से पहले बसपा में आए।
अच्छा, और विजय सिंह गोंड बसपा से इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं, इससे पहले ये भाजपा में थे और ये बसपा से चुनाव इसलिए लड़ रहे हैं, बताया गया कि वहां पे पैंतीस हजार दलित वोट है और अगर विजय सिंह गोंड किसी और पार्टी से चुनाव लड़ते तो उन्हें यह डर था कि दलित वोट उनके खिलाफ पोलराइज ना हो जाए, इसलिए उन्हें अपनी सीट पे बीएसपी सबसे ज्यादा सही ऑप्शन लगा। हमारे साथ होंगे गजेंद्र सिंह भाटी, जिन्होंने लगातार इस इलेक्शन में लल्लनटॉप की डेस्क को संभाला है, क्योंकि अदरवाइज जो लोग डेस्क संभालते थे, अमित जी जो अभी आ नहीं पाए, बारिश बहुत हो रही है, उनकी बुलेट रुकी हुई थी, बारिश रुक गई है। मैं उम्मीद करता हूं कि किसी भी वक्त वो आएंगे और अपनी कुर्सी संभालेंगे। गजेंद्र सिंह भाटी लगातार हमें अपडेट बताते रहेंगे, तस्वीरें सेव कर रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि कुछ नए ढंग से लल्लनटॉप के व्यूअर्स को खबरें बताई जाएं। मुझे पता है कि ये नए का नारा बहुत पुराना हो चुका है, पर कोशिश में क्या हर्ज है, तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मीम्स के जरिए भी आपको लगातार बताएं।
विशाल हैं, खुद उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, हमें लगातार गोवा और मणिपुर के अपडेट्स बताएंगे। अभी तो कोई अपडेट नहीं आया है ना?
अभी कोई अपडेट नहीं है।
Thank God आपने ये कहा, क्योंकि सारे टीवी चैनल कह रहे हैं कि छह बजे से अपडेट।
आठ बजे से।
मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि जब आठ बजे ईवीएम खुलती है, सबसे पहले पोस्टल बैलेट आते हैं, तो कोई छह बजे से आपको अपडेट कैसे बता सकता है? अपन आपसे कोई झूठ नहीं बोलेंगे। कुलदीप मिश्रा, जिन्होंने सबसे ज्यादा सफर किया है लगातार टीम मोती के साथ, कुलदीप सरदार ये आपको बताएंगे। मैंने इनको बोल रखा है जिन जिन सीटों पर गई जरा वहां पे रिवाइज कर लीजिए। और कुलदीप आपको लगातार उत्तर प्रदेश का लाइव ब्लॉग है, हमारी वेबसाइट पर जाइए जिसका नाम है The Lallantop dot com. Website पर जाइए, वहां पे पांच लाइव ब्लॉग चल रहे हैं जो आपको सिर्फ ये नहीं बताएंगे कि कौन आगे और कौन पीछे चल रहा है, ये भी बताएंगे कि जो आगे चल रहा है वो क्यों आगे चल रहा है, जो पीछे है वो क्यों पीछे है। हमारे अगले साथी हैं ऋषभ श्रीवास्तव, जो ऋषभ प्रतिपक्ष, जो आपको बताएंगे उत्तराखंड की हलचल। क्या वहां पर हरीश रावत RAHUL GANHI के इकबाल को बुलंद रख पाएंगे? उससे भी ज्यादा जरूरी सवाल कि क्या हरीश रावत सोनिया गांधी के उस भरोसे को सही साबित कर पाएंगे जो विजय बहुगुणा को हटाने के बाद उन पर जाहिर किया गया? उससे भी बड़ा सवाल, क्या वहां पर कांग्रेस ने यह गड़बड़ की कि शुरुआत में एक दरबारी नेता जिसका जमीन पर कोई आधार नहीं है, ऐसे विजय बहुगुणा को मुख्यमंत्री बनाए रखा, और केदारनाथ त्रासदी के बाद जब सरकार की लापरवाही सामने आई, पार्टी का आंतरिक विरोध बढ़ा, तब उन्हें मजबूरी में हरीश रावत के जायज दावे को स्वीकार करना पड़ा। जी, आप कुछ कह रहे थे?
हाँ सर, मैं ये कह रहा था कि ये एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे बीजेपी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव रही है।
जोर से बोलिए, लेपल है। हाँ,
सरकार बनाने के लिए इतना एग्रेसिव वो कभी नहीं रही। विपक्ष में रहते हुए भी भाजपा ने दो साल से कोशिश की है सरकार बनाने की, राष्ट्रपति शासन भी लगा था।
और ऐसी आपाधापी जिसमें बाद में उनकी जग हसाई हो गई, विधायकों को तोड़ा गया, लाया गया, उन सबको टिकट भी दिया गया। हमारे साथ हैं अनमेश मुखर्जी, जो लगातार ट्विटर और बाकी चीजों के जरिए बताएंगे, खुद भी उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, फर्रुखाबाद के रहने वाले हैं। फर्रुखाबाद बेहद दिलचस्प लड़ाई वहां पर। विजय सिंह पिछली मर्तबा सपा से टिकट पे जीते थे, इस बार फिर से सपा के टिकट पर हैं, उससे पहले निर्दलीय रहे। जिस व्यक्ति की हत्या का उनके ऊपर इल्जाम है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से सजा मिली और हाई कोर्ट से सजा पर स्टे है, उसी व्यक्ति का बेटा ब्रह्मदत्त द्विवेदी का बेटा मेजर सुनील दत्त द्विवेदी, जो पिछली बार सौ डेढ़ सौ वोटों से चुनाव हारा था, एक सौ सैंतालीस वोटों से चुनाव हारा था, फिर से उनको मुकाबला दे रहा है और बीएसपी की तरफ से वहां पर है उमर। बहुत दिलचस्प लड़ाई है फर्रुखाबाद सदर की, लगातार हमारे साथ बने रहिए। इन सारी दिलचस्प लड़ाइयों को पर्सनल एंगल के साथ, ग्राउंड के एक्सपीरियंस के साथ बताएंगे। हमारे साथ है निखिल, जो आपको लगातार बताते रहेंगे ओवरऑल क्या रिएक्शंस आ रहे हैं स्टेट्स के, नेताओं के क्या रिएक्शन आ रहे हैं। हमारे साथ हैं प्रतीक्षा पीपी और आशुतोष। ये लोग आपको मीम के जरिए, चूंकि हम इनके सटायर के, इनके humour के कायल हैं, हालांकि आप में से कुछ लोग प्रतीक्षा के फेमिनिस्ट एंगल के भी कायल हैं और कुछ इसी वजह से उनको नापसंद करते हैं। अच्छी बात है, सबको पसंद करने की जरूरत भी नहीं है, बहुत ज्यादा मीठे में मक्खियां भी फंस जाती हैं। ये लोग आपको मीम के जरिए बताने की कोशिश करेंगे क्या है। ये हमारे साथ इंटर्न के तौर पर जुड़ी हैं। आपका नाम है आस्था। और आस्था हमारी बाकी एडिटोरियल टीम को लगातार मदद करेंगी। कुमार गौरव भी इंटर्न है, आपको मदद करेंगे। मुबारक मुबारक पूरी टीम के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे। और इसके अलावा सोशल मीडिया पे क्या हलचल हो रही है, फेसबुक पे आप कौन से मजेदार जुमले डाल रहे हैं, ट्विटर पे किस तरह के ट्वीट कर रहे हैं, क्या नए जोक बन रहे हैं, बुआ बबुआ फेकू भक्त पप्पू, जो भी आप लैंग्वेज यूज करते हैं उनसे क्या नए जुमले निकल रहे हैं, उन पर बात करेंगे। असगर हैं, असगर खुद उत्तर प्रदेश से हैं, अमरोहा से हैं, और असगर भी चुनाव पर पैनी नजर रखेंगे। आशीष बी वाला लड़का जो हमें बताएगा कि कौन सी सीट पर कौन आगे चल रहा है। तो जब हम आपके सामने कमेंट्री भी नहीं कर रहे होंगे, हमने ये तय किया है कि लल्लनटॉप के न्यूज रूम से हम आपको विदा नहीं करेंगे, हम कट नहीं लेंगे। यहां पर जब हम काम भी कर रहे होंगे तब भी ये कैमरा लगातार ऑन रहेगा, ताकि आपको रहे कि आप लल्लनटॉप के न्यूज रूम में बैठ के चुनाव के नतीजे देख रहे हैं। आशीष को उद्घोषक की जिम्मेदारी दी गई है। क्या जिम्मेदारी है आशीष की? आशीष की जिम्मेदारी यह है कि वो ट्वीट डेक खोल लें। ट्विटर का एक एडवांस वर्जन होता है ट्वीट डेक, कई कॉलम्स होंगे, अलग अलग news सोर्सेज होंगे, आज तक, इंडिया टुडे, पीटीआई, एएनआई, ट्विटर के और भी सोर्सेज जिन पर लगातार अपडेट्स आ रहे होंगे। अब आपके पास बहुत काम है, शनिवार है, जिनका दो दिन का वीकेंड है उनके लिए हफ्ता शुरू हो चुका है, लेकिन यूपी का एक्साइटमेंट, पंजाब का एक्साइटमेंट ऐसा है कि मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग सो के उठ चुके होंगे या उठने की तैयारी कर रहे होंगे या उठने की तैयारी के क्रम में चाय या कॉफी पी रहे होंगे, सूर्य नमस्कार निपटा रहे होंगे, व्हाट्सएप के मैसेजेस पढ़ रहे होंगे। इस दौरान आशीष आपको लगातार बताते रहेंगे, आपको बार बार टीवी स्विच नहीं करना पड़ेगा कि इस चैनल पे क्या अपडेट है, इस चैनल पे क्या, क्योंकि हर चैनल, हर वेबसाइट, हर ट्विटर हैंडल का अपडेट आपको आशीष देते रहेंगे। और मैं आपके साथ हूं सौरभ द्विवेदी, जो खुद लल्लनटॉप की यूपी की चुनावी कवरेज का हिस्सा थे। हम लोगों ने मिलकर 11,300 किलोमीटर की दूरी तय की। लगातार बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि The Lallantop dot com पर ही आपको पता चलेगा यूपी के चुनाव में किसकी जीत के क्या मायने हैं और कोई हार रहा है तो क्यों हार रहा है। कैमरे के पीछे हमेशा की तरह मेरे दोस्त, मेरे साथी रजत सेन। शुक्रिया।